इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
नमस्कार, मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। खबरों के तूफान ब्रेकिंग न्यूज की शुरुआत अफगानिस्तान के पंजशीर से आ रही इस वक्त की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के साथ करते हैं। रेजिस्टेंस फोर्स ने पंजशीर पर तालिबान के कब्जे के दावे को खारिज कर दिया है। अब से थोड़ी ही देर पहले एन आर एफ का एक बयान सामने आया है जिसमें यह कहा गया है कि पंजशीर घाटी में तालिबान के खिलाफ लड़ाई अभी भी जारी है और ये लड़ाई यूं ही जारी रहेगी। रेजिस्टेंस फोर्स का दावा है कि पंजशीर के अहम ठिकानों पर उसका कब्जा बरकरार है और तालिबान के खिलाफ national resistance force अपनी लड़ाई जारी रखेगा।
We have a lot of equipment with ourselves.
لږې جګونې ته نږدې. الله اکبر.
We have a lot of equipment with our.
رميت ولكن الله رمى. لږې جګونې ته نږدې.
पंजशीर से आज की एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये है कि तालिबान ने एक वीडियो जारी किया है जो रेजिस्टेंस फोर्स के दावे को खारिज कर रहा है। तालिबानियों ने पंजशीर पर कब्जे के अपने दावों को साबित करने के लिए एक के बाद एक कई तस्वीरें जारी की। तालिबानियों का कहना है कि उसने पंजशीर के गवर्नर हाउस पर कब्जा कर दिया है और गवर्नर हाउस पर अब अपना झंडा भी फहरा दिया है। ये तस्वीर गवर्नर हाउस की आप देख रहे हैं जहां अब तालिबानी झंडा फहरा रहा है। तालिबान ने रेजिस्टेंस फोर्स का झंडा उतार दिया है और अपना झंडा यहां लगा दिया है। रेजिस्टेंस फोर्स के लड़ाकों ने तालिबान को कड़ी टक्कर दी, लेकिन चारों तरफ से घिरे रेजिस्टेंस फोर्स के जवानों पर आखिरकार तालिबानी आतंकवादी भारी पड़ गए। तालिबानी एक के बाद एक पंजशीर के जिले फतेह करने के लिए लगे हुए हैं और अब उन्होंने गवर्नर हाउस पर भी अपना झंडा लहरा दिया है। पंजशीर हमारे कब्जे में है, ये तालिबानियों का कहना है। पंजशीर में लड़ाई खत्म हो गई है, ये भी तालिबानियों का कहना है। तो तालिबान की तरफ से ये दावा किया गया है कि पंजशीर उनके कब्जे में है और पंजशीर में अब लड़ाई खत्म हो चुकी है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे डिफेंस एडिटर मनीष प्रसाद हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनीष, एक तरफ तालिबान का यह दावा कि पंजशीर में लड़ाई खत्म हो चुकी है क्योंकि वो उनके कब्जे में है, तो दूसरी तरफ रेजिस्टेंस फोर्स भी ये कह रही है कि पंजशीर तालिबानियों के कब्जे में नहीं। तो सच्चाई क्या है, हालात क्या है वहां पर?
देखिए, ग्राउंड रिपोर्ट के मुताबिक पहले दो बात, अमरुल्ला सलेह और साथ में ahmad massoud पूरी तरीके से सुरक्षित हैं, जो उनके क्लोज एड हैं वो हमें इस बात की जानकारी दे रहे हैं। दरअसल पंजशीर में अंदराब वैली को डोमिनेट करते हुए तालिबान आगे की तरफ आया तो गवर्नर हाउस एक स्ट्रेट लाइन जाती है और इसी स्ट्रेट लाइन के रुखा एरिया है, वहां पर ये गवर्नर हाउस है। दरअसल ये गवर्नर हाउस पहले से ही एम्प्टी था, ये बताया गया।
nrf के द्वारा, nrf के जो क्लोज एड हैं उनके द्वारा। फिर उसके बाद पाकिस्तान की सरपरस्ती पर जो एयर अटैक किए गए, एरियल अटैक किया गया, जिसमें आर्म्ड यू ए वी का इस्तेमाल करते हुए अमरुल्ला सलेह और साथ में ahmad massoud के एरियाज को डोमिनेट करने की कोशिश की गई। इसीलिए जब पिछले बारह घंटों से कोई भी जानकारी इनकी नहीं मिल पाई तो तालिबान ने सोचे समझे तरीके से पाकिस्तान की मदद से अब ये तय किया कि सबको बताया जाए कि अब पंजशीर पर भी उनका डोमिनेंस है। और इसीलिए जो zabiullah mujahid हैं तालिबान के स्पोक्स पर्सन, उन्होंने इस समय प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये बात कह रहे हैं कि दरअसल जो nrf का रेजिस्टेंस है वो पूरी तरीके से खत्म हो चुका है पंजशीर में और वो पंजशीर भी उनके कब्जे में है। लेकिन उसके ही उलट जो इस समय nrf के लड़ाके, nrf के जो रेजिस्टेंस फोर्स के जो लोग हैं, उसके अलावा अमरुल्ला सलेह और साथ में ahmad massoud, उनके क्लोज एड से हमारी बात हुई, उन्होंने कहा कि अभी वो हारे नहीं हैं और ये कुल मिला के बेशक वो सेवेंटी से अस्सी परसेंट एरिया को डोमिनेट कर रहे हो, लेकिन बीस परसेंट मेन स्ट्रेटेजिक एरिया है जहां पर पहाड़ों पर वो बैठे हैं और तालिबान को नुकसान पहुंचाने के लिए वो पूरी तरह से सक्षम है।
बिल्कुल मनीष, गवर्नर हाउस पर तालिबान का कब्जा तो हो ही गया है, उसकी तस्वीर भी सामने आई थी, लेकिन अब भी गवर्नर हाउस की दीवारों पर रेजिस्टेंस फोर्स के नेता अहमद मसूद के पिता अहमद शाह मसूद की तस्वीरें लगी हुई हैं।
پنجشیر ولایت مقام د الحمدلله غټ تعداد سره مجاهدین د تاسو وینئ.
यहां तालिबानी आतंकवादी हथियारों के साथ तैनात जरूर हैं और कभी भी ये पोस्टर जो यहां पर लगे हैं वो हटा दिए जाएंगे।
د هلمند ولایت هغه زر کسیزه قطعې مشران او ملګري دلته فی الحال موږ سره موجود دي. نو د ولایت دا دا د ولایت پنجشیر ولایت مقام د الحمدلله په غټ تعداد سره مجاهدین د تاسو وینئ. د هلمند ولایت هغه زر کسیزه قطعې مشران او ملګري دلته فی الحال موږ سره موجود دي. نو د ولایت.
هغو ټولو موږ ته ژمنه او اطمینان راکړی چې کولی شي خپلې سرمایې چې په د باندې هیواد له هیواده د باندې دي هغه هم هیواد ته راولي او دلته سرمایه ګذاري وکړي، د آبادۍ لپاره کار وکړي. دا د خوشحالۍ زیری ځکه چې موږ ملي تجار الحمدلله با احساسه دي، هغوی به د هیوادوالو ستونزې درک کوي، په اقتصادي برخه کې د اسلامي امارت لاسنیوی کوي، هیڅ تشویش به هم نه وي.
तालिबान की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, देखिए।
او نور نورې نړۍ سره هم اړیکې ورځ په ورځ پیاوړې کېږي، باید تشویش ونه سي. انشاءالله زموږ تاسو ستونزې به خپل حل ته رسېږي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. ما سره یو لیست ده، وبخښئ زه به نوم واخلم، تاسې بیا یو یو رسنۍ څخه چې چا پوښتنه وکړي هغه به کوي.
तो इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता दें, तालिबान का ये दावा है कि जो पंजशीर का इलाका है वो उनके कब्जे में है और वहां पर यानी कि पंजशीर में लड़ाई खत्म हो चुकी है।
احمد شاه عرفانیار صاحب، پژواک خبري اژانس.
एक तरफ रेजिस्टेंस फोर्स का ये जरूर कहना है कि पंजशीर का इलाका उनके कब्जे में है, वहीं उससे उलट तालिबानियों द्वारा ये बात सामने आई है। तालिबान के प्रवक्ता जबीउल्लाह का बयान सामने आया है, उन्होंने अपने बयान में ये बात कही है कि पूरा पंजशीर इलाका उनके कब्जे में है और वहां पर लड़ाई खत्म हो चुकी है और ये बात लगातार सबूतों के जरिए भी तालिबान द्वारा बताई जा रही है। आप अब से कुछ देर पहले आपने इंडिया टीवी पर गवर्नर हाउस में तालिबान के झंडे की तस्वीर देखी थी, वो तस्वीर तालिबान की तरफ से जारी की गई है जिसमें यह संदेश देने की कोशिश तालिबान की तरफ से की जा रही थी कि पूरा पंजशीर का इलाका और जो सबसे बड़ा पॉलिटिकल गढ़ माना जाता है गवर्नर हाउस, वो भी उनके कब्जे में है और वहां से तालिबान ने अपना झंडा फहरा दिया है। लगातार इस तरह के बयान, इस तरह की बातें और इन बातों को साबित करने के लिए सबूत भी तालिबान तस्वीरों के जरिए जारी कर रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ अगर रेजिस्टेंस फोर्स की बात करें तो उनका यह कहना है कि अभी भी पंजशीर का इलाका उनके कब्जे में है। मनीष प्रसाद लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, एक बार फिर से उनका रुख करते हैं।
خو تایید شوی دی، دقیق نه ده چې ویل کېږي چې امرالله صالح تاجکستان ته تښتېدلی، نور والله اعلم.
मनीष, एक तरफ तालिबान का यह दावा कि पूरा पंजशीर उनके कब्जे में है, तो दूसरी तरफ रेजिस्टेंस फोर्स ये कह रही है कि पंजशीर उनके कब्जे में है, तो क्या फुली डोमिनेट कर लिया है तालिबान ने? क्योंकि लगातार हम वो वीडियो मैसेज और सबूत भी देख रहे हैं जो तालिबान की तरफ से जारी किए जा रहे हैं।
رادار ته بیخي ملکي پروازونه یې کنټرولول.
ज्योत्सना, ये बात तो बिल्कुल सही है कि तालिबान ने इस समय पंजशीर के ऊपर दबाव बनाया है और दबदबा इतना है कि करीबन सत्तर से अस्सी प्रतिशत जो एरिया है उसको वो डोमिनेट कर रहा है, लेकिन बीस प्रतिशत जो स्ट्रेटेजिक एरिया है वो अभी भी पंजशीर में एन आर एफ के पास है। उसकी वजह यह है कि जब डी जी I S I यहाँ पर पहुंचे तो बहुत ही सोचे समझे तरीके से उन्होंने दो बड़े काम किए। पहला काम, अब्दुल गनी बरादर और साथ में हक्कानी के बीच जो कॉन्फ्लिक्ट था उसको जीरो इन किया, उसको खत्म किया ताकि सरकार बन सके। और दूसरा, पंजशीर उनको सबसे ज्यादा खटक रहा था क्योंकि कहीं से भी अमरुल्लाह सलेह और अहमद मसूद उनके सामने सरेंडर नहीं कर सकते थे। इसीलिए जो हमारे सोर्सेज हैं वो बता रहे हैं कि आर्म्ड यू ए वी का इस्तेमाल किया गया, साथ में एरियल अटैक कर कर पंजशीर के एरिया को पूरी तरीके से ध्वस्त करने की रणनीति के साथ कल देर रात ये पूरा ऑपरेशन किया गया और बारह घंटे तक लगातार बमबारी हुई। जो इस समय अमरुल्लाह सलेह की बेटी है,
मनीष, मेरे को एक चीज और बताइए, जो बीस परसेंट इलाका स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट माना जा रहा है और वो रेजिस्टेंस फोर्स के कब्जे में है, क्या उस पर भी तालिबान का जल्द कब्जा होगा?
ये कहना बड़ा मुश्किल है क्योंकि अमरुल्लाह सलेह और अहमद मसूद ने अपने सभी जो फाइटर्स हैं उन सबको एक जगह एकत्रित कर रखा है और उसके बाद वही घेराबंदी कर कर करीबन एक हजार के लगभग जो तालिबानी थे उनको मार गिराया। उसके अलावा कईयों को उन्होंने अरेस्ट किया, सरेंडर कर गए। तो ये जो है रणनीतिक तौर पर वो इसलिए है कि अगर पंजशीर को आप देखेंगे तो एक बाउल शेप में पंजशीर है और उसके ऊपर चारों तरफ पहाड़ है और एक ही रोड है जो कि अंद्राब वैली से होते हुए पंजशीर के अंदर आता है। इसका मतलब बिल्कुल क्लियर है कि अगर कोई भी एरियल टारगेट को एंगेज ना करे तो अगर रोड से आएगा तो इसी रास्ते से आएगा और इन रास्तों को गवर्नर हाउस जो रुक एरिया में है उसके आगे का जो एरिया है वो पूरी तरीके से अभी भी पंजशीर में एन आर एफ के कंट्रोल में है और यही वजह है कि ये बीस परसेंट का एरिया और कुल मिला के काबुल से एक सौ पचास।
बिल्कुल मनीष, और इसीलिए शायद रेजिस्टेंस फोर्स की तरफ से यह दावा किया जा रहा है कि पंजशीर पूरी तरह से तालिबान के कब्जे में नहीं है, पंजशीर उनके पास है। हालांकि ये दो तस्वीरें जो सामने आई हैं, देखिए, पहली तस्वीर पंजशीर में गवर्नर हाउस की, जहां ये जो झंडा आसमान में लहरा रहा है वो तालिबान का है और वो बताने के लिए तालिबान द्वारा जारी किया गया है कि ये पूरा इलाका अब उनके कब्जे में है। दूसरी तस्वीर आप पंच तालिबान के प्रवक्ता की देख रहे हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी चल रही है। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी वो यही बात कह रहे हैं कि जो पंजशीर का इलाका है वहां पर लड़ाई खत्म हो चुकी है। और लड़ाई खत्म होने की बात वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि तालिबान का ये कहना है कि पंजशीर का इलाका अब उनके कब्जे में है। लेकिन जिस तरह से हमारे डिफेंस एडिटर मनीष प्रसाद को ग्राउंड इनपुट मिला है, पंजशीर के जो रेजिस्टेंस फोर्स में करीबी लोग हैं उनसे जानकारी मिली है, उसके मुताबिक बीस परसेंट एरिया स्ट्रेटेजिकली जो इंपॉर्टेंट माना जा रहा है वो रेजिस्टेंस फोर्स के कब्जे में है और अस्सी प्रतिशत area including the governor house वो तालिबान के कब्जे में है।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India T V YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।